पास फॉर्मूला है इस कंडीशन के लिए, वो डायरेक्टली याद रखो, मोल्स इक्वल्स टू हो जाएगा volume in litre divided by 22.4, ठीक है, volume in litre divided by 22.4। तो आपको कभी भी कोई गैस दे दिया, volume उसका अगर आपको पता है तो आप आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो कि उस गैस का मोल्स कितना होगा इस कंडीशन में अगर दिया हुआ है तब। कोई ऐसा है जो कहना चाहता है कि समझ में नहीं आया सिद्धांत डेरिवेशन, मतलब तुम क्या चाहते हो, क्या चाहते हो कि यहीं पे पूरा केमिस्ट्री पढ़ ले हैं, हम दूसरा चैप्टर नहीं पढ़ेंगे सर, आप पूरा केमिस्ट्री मोल कंसेप्ट में पढ़ा दीजिए सर, डेरिवेशन बता दीजिए। अबे तुम लोगों को तो बताया है मैंने, तुम लोगों को तो दांत तोड़ दूँ मैं, शर्म करो, ठीक है। चलो बता देता हूँ मैं। इतने में किसी को समस्या है, कोई ऐसा है जो बोलना चाहता है तो फॉर्मूला समझ में नहीं आया, आपने उर्दू फारसी लिख दिया है। मोल्स का फॉर्मूला जो भी गैस दिया है उसका volume दिया रहेगा इन लीटर, नहीं दिया लीटर में तो लीटर में कन्वर्ट करो, 22.4 से डिवाइड कर दो, आपके पास मोल्स चले आएँगे, कोई एक्स्ट्रा दिमाग मारने की जरूरत नहीं है। कोई ऐसा जो कहना चाहता है सर ये जादू हो गया, फटाफट बोलो। 22.7 बेटा, 22.7, 24.7, 24.2, अगर आप बात करना चाहते हो तो इन दोनों कंडीशंस में कहानी अलग हो जाती है। मैं अप्रोक्सीमेशन की बात कर रहा हूँ, एग्जैक्ट की बात नहीं कर रहा। 22.4, 22.7, कुछ बुक में 22 पॉइंट, 24.2 ऐसा भी लिखता है, बट मैं अप्रोक्सीमेशन की बात कर रहा। अदरवाइज इन दोनों कंडीशन में कहानी अलग अलग होती है। मैं समझा भी देता हूँ क्यों होती है। दिस इज अप्रोक्सीमेट फॉर्मूला, ठीक है। चलो ओके, आगे आते हैं। कभी ऐसा नहीं होगा, देखो एक बात जान लो, कभी ऐसा नहीं होगा कि अगर वहाँ पे 22.7 वाला चीज यूज कराना चाहता है तो तुमको 22.7 वाला के अकॉर्डिंग भी ऑप्शन हो और 22.4 वाला के अकॉर्डिंग भी हो, नहीं होगा, ठीक है। अगर आपको ऐसा कष्ट होता है कि नहीं सर हमको तो नहीं पता, आप तुमको बताइए करो, एग्जैक्ट बताओ, तो उसके लिए भी समझा देता हूँ कैसे निकालते हैं। जो नहीं चाहता था बताना, बट डेरिवेशन बता देता हूँ मैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा ये फॉर्मूला। अब मैं डेरिवेशन की बात करता हूँ कि भैया ये आया कैसे, ठीक है। तो मैं इसको मिटा रहा हूँ, स्क्रीनशॉट ले लेना या छाप रहे हो जो छाप लेना। भविष्य में आपके एक चैप्टर आएगा, ठीक है, जिसको प्रेम से कहा जाएगा गैसियस स्टेट। आपके एनसीईआरटी में स्टेट्स ऑफ मैटर करके वो चैप्टर है, ठीक है। तो उस चैप्टर में ना गैसेस के बारे में पढ़ना है। तो गैसेस के बारे में कुछ ऐसे पढ़ना है कि बोल, बोला जाता है कि जो आइडियल गैसेस हैं, ठीक है, आइडियल का मतलब क्या हुआ कि हम जो नियम कानून बनाए, जो ऊपर वाला नहीं, जो हमने नियम कानून बनाया है उसको वो फॉलो करेगा, ठीक है। ऊपर वाले का बनाया वो नियम कानून फॉलो करेगा तो रियल गैस कहलाएगा, ठीक है। तो बोला गया है कि अगर गैस आपके पास आइडियल है तो वो एक इक्वेशन को फॉलो करता है और उस इक्वेशन को बोलते हैं PV equals to nRT ठीक है? और ये भी एक ऐसा इक्वेशन है जो ज़िंदगी में जब आपके आएगा तो फिर वापस कभी नहीं जाएगा, ठीक है? तो PV equals to nRT और इसी इक्वेशन से आता है आपके पास मोल्स का फॉर्मूला। कैसे आता है मोल्स का फॉर्मूला? यहाँ देखो ये n भाई साहब जो है वो मोल्स हैं। तो मैं n इक्वल्स टू डायरेक्टली लिखता हूँ PV अपॉन RT किसी को समस्या है? नहीं सर, कोई समस्या नहीं है। आर जो है एक कांस्टेंट है, इसको बोलते हैं यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट। अगर मैं बात करूँ in terms of litre ATM या लीटर और बार तो इस आर की जो वैल्यू होती है वो होती है 0.082 8283 दोनों भी लिखते हैं तो कोई समस्या नहीं, इसके लिए मत रोना कि सर 0.083 किसी किसी बुक में दिया हुआ है। और अगर एसआई यूनिट में बात करोगे तो 8.3 होता है, ठीक है? तो इस वाले मोल्स का फॉर्मूला क्या आ गया? पीवी बाई आर टी अब आपको अगर प्रेशर पता हो आर तो कांस्टेंट इसकी वैल्यू पता है टेम्परेचर पता है तो आपको volume पता चल जाएगा। तो अगर मैं एनटीपी और एसटीपी का मतलब क्या हुआ? एनटीपी का मतलब हुआ कि भाई साहब नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर तो वन एटीएम प्रेशर हो गया और 25 डिग्री टेम्परेचर हो गया। बहुत लोग बोलेंगे 27 डिग्री होगा भैया दोनों ले लो, कोई समस्या नहीं है, ठीक है? तो जैसे ही ये वैल्यूज़ टेम्परेचर का प्रेशर का और आर की पुट करोगे तो आपको दिखेगा क्या कि अप्रोक्सीमेटली ये कन्वर्ट हो जाता है। इसका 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 in terms of temperature kelvin में पुट करोगे तो लगभग ये बन जाएगा 22.4 लगभग। लेकिन आपको एक चीज़ दिख रहा है, वो क्या दिख रहा है कि भैया ये टेम्परेचर के साथ तो बदल रहा है तो आप तो बोले थे कि ज़ीरो डिग्री से 25 डिग्री तक सेम ही वैल्यू ले लो तो इसीलिए मैंने बोला था कि उसका वैल्यू जो है वो थोड़ा बहुत अप्रोक्सीमेशन में चलता है मतलब 22.7 भी होता है 24.7 तक भी पहुँच जाता है, बहुत जगह देखोगे तो 24.7 भी मान लिया जाता है, तो उसको दिल से मत लगाना, ठीक है, बस इतना सा कहना है कि अप्रोक्सीमेट जो वैल्यू होती है वो अपन लेते हैं 22.4 वो स्टैंडर्ड है, वो फॉर्मूला लगाते हैं। मोल्स का क्वेश्चन आएगा तो 22.4 से आपका काम हो जाएगा। जब गैसियस स्टेट का आएगा तो आपको ये फॉर्मूला लगा के सॉल्व करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपका जो मोल्स का फॉर्मूला आ गया है वो आ गया है volume अपॉन 22.4 कोई ऐसा है जिसको समस्या है, इसमें सारी वैल्यूज़ पुट करके तुम चेक कर सकते हो। P की वैल्यू वन पुट करो, R की वैल्यू 0.082 पुट करो, T की वैल्यू पुट करो 273 और 298, आपका काम बन जाएगा। दोनों केस में अलग अलग आएगा, अप्रोक्सीमेटली 22.4 ले लेते हैं। अब बताओ किसी को समस्या है, बोलना चाहता है? भैया ये वही कहानी है, याद करो एवोगैड्रो नंबर बहुत छोटा होता था, तुमको दिखाया था ना एवोगैड्रो नंबर की वैल्यू? एग्जैक्ट वैल्यू दिखाई नहीं दिखाई कभी एवोगैड्रो नंबर की? नहीं दिखाई है शायद, ठीक है, हाँ मेरे को समझ में आ गया, ये जो हरकत है ना इससे समझ में आ गया। चलो ठीक है, एनीवे तो ये ध्यान रखिएगा इस फॉर्मूले को। अभी भी कोई ऐसा है जो कहना चाहता है सर जादू हो गया है, ऊपर से चला गया, नो बॉल हो गया, समझ में नहीं आया, क्या ही जादू बता दिए आप तो, बोलो फटाफट।
क्लियर है? जिसको क्लियर नहीं है, फटाफट अपना हाथ ऊपर कर दो कि सर समस्या हो गया, समझ में नहीं आया, क्या जादू बता रहे हैं आप तो ये, पता नहीं volume कहाँ से आ गया। रिया कांस्टेंट का वैल्यू क्या है? बोला तो भाई 0.082 यहाँ लिखा तो है 0.082 लिखा है यहाँ पे, पढ़ो इसको अच्छे से। 0.082 और कोई समस्या है भाई? बोल लो कि सर समझ में नहीं आया है। जादू हो गया है सर। यूनिट जानना चाहते हो तो इसका यूनिट होता है joule per kelvin per mole. M S M S Dhoni वो सब लास्ट में बात करेंगे इस पे। ठीक है? चलो तो अपने पास फॉर्मूला हो चुका है। टेम्परेचर 273 कैसे होगा? बेटा रूम टेम्परेचर हम क्या मानते हैं? हम मानते हैं कि हम खुशी खुशी रहते हैं। कब है? जब एसी का टेम्परेचर जो है वो 22 डिग्री पे लगा कर रखें। 22 डिग्री पे लगा कर खुशी खुशी रहते हैं, उसमें हमको कोई समस्या नहीं होता। उससे कम करते हैं तो कंबल ओढ़ना पड़ता है, ज़्यादा होता है तो फिर कष्ट होने लगता है, ठीक है? तो हम बोलते क्या है कि आइडियल टेम्परेचर जो अपने पास 25 डिग्री है दैट इज़ नॉर्मल टेम्परेचर उसको बोलते हैं। तो इसलिए बोला गया 25 डिग्री का मतलब हो गया 298 केल्विन, ठीक है? एसटीपी क्या हुआ? तो स्टैंडर्ड टेम्परेचर। एसटीपी का मतलब होता है, यहाँ पे नहीं लिखा है, एसटीपी का मतलब होता है स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर, एनटीपी का मतलब होता है नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर। तो नॉर्मल हो गया आपके पास 298 केल्विन, स्टैंडर्ड हो गया आपके पास 273 केल्विन। 273 का मतलब ज़ीरो डिग्री सेल्सियस, ठीक है? तो ये रहा आपके पास एक फॉर्मूला, इससे फटाफट मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, क्वेश्चन सॉल्व करो और फिर अपन आगे बढ़ेंगे। बिल्कुल फर्जी सा फॉर्मूला है, कुछ नया नहीं है इसमें, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन दे रहा हूँ, बिल्कुल आसान सा। What will be the mass of, दिख रहा है ना, हाँ, what will be the mass of 11.1 into 10 raised to 2 liter of N2 gas. अगर आपके पास नाइट्रोजन गैस इतनी लीटर है, ध्यान देना, अगर आपके पास नाइट्रोजन गैस इतनी लीटर है तो बताइए उसका मास कितना होगा। मैसेज करके बताओ, जो जो मैसेज में आएगा आंसर उसको मैं यहाँ ऑप्शन में डाल दूँगा। रैंडम सा क्वेश्चन दिया है, बताओ फटाफट।
<clears throat> अगर 11.1 लीटर कोई बोलेगा सर समस्या है वन है टू है तो यहाँ 11.2 भी ले लो तो कोई दिक्कत नहीं है। मैंने आपको पहले ही बोला है अप्रोक्सीमेशन ले सकते हो। ठीक है तो 11.1 देता है 11.2 देता तो रोना मत। या 11.35 देगा तो भी रोना मत कि नहीं सर समस्या है हमको। अप्रोक्सीमेशन ले सकते हो। ठीक है, चलो करो। 11.2 कर दिया। 11.2 point two into ten to two litre अगर आपके पास नाइट्रोजन है तो बताइए उसका मास कितना होगा। तो अपने पास ऐसे कैसे कैसे ऑप्शन आ रहे हैं? एक तो ऑप्शन आ रहा है अपने पास 35 ग्राम, क्या बात है। तो ऑप्शन नंबर ए है 35 ग्राम। करो फटाफट, वेट कर रहा हूँ मैं, करो भैया। ओके, एक आंसर, एक ऑप्शन आ रहा है अपने पास 1.4 केजी, एक ऑप्शन आ रहा है अपने पास 14 ग्राम। करो करो फटाफट करो इसको। एक आ रहा है सिक्स, भाई ये क्या है 1.7 केजी। चलो ठीक है, चार ऑप्शंस हो गए। तो अब मैं पोल लॉन्च कर देता हूँ, जिसके इसमें सेंसर आ रहे हैं तो ठीक है, नहीं आएगा तो अलग से मुझे मैसेज करके बताना। प्राची बेटा सॉल्व कर लीजिए, शाहिदा बेटा ठीक है, चलो पोल लॉन्च कर दिया, खटाखट पोल में बताओ मुझे, तब तक मैं पानी का जुगाड़। अरे मोनू भैया पानी वानी लाइए यार। क्या बात है यार, मतलब इतनी जनता है, इसमें से अभी पच्चीस परसेंट जनता का भी आंसर नहीं आया, मतलब क्या करना चाहते हो ये बताओ, हैं बोलो, करो फटाफट।
रख रख दो रख दो। साक्षी प्रिया बेटा आप ग्रुप में अटेंडेंस दे दीजिए। अभी भी बहुत लोग आंसर नहीं आया भाई, आधी जनता आंसर दिए बस। अभी भी आंसर नहीं आया, आंसर तो फटाफट क्या है भाई, आज हो जाएगा? अभी तक तो 26 लोगों ने ही दिया मतलब आधी जनता दी है आंसर। आधी जनता तो हाथ कर, हाथ हाथ के ऊपर हाथ रख के बैठे हुए, सर छोड़ो ना, क्या ही है, क्या ही देके करेंगे आंसर अपन, सब मोह माया है। चलो ठीक है, बहुत टाइम दे दिया, तीन मिनट टाइम दे दिया, अब क्या चाहिए? अरे आनंद बाबू, हम ऐसा नहीं है कि नहीं देख रहे हैं, बहुत सारे आंसर आए हैं बेटा, मिस हो गया होगा, फिर से भेज दो। यार दिल पे लगा लेते हो यार, ये बहुत बड़ी समस्या है, ठीक है। सर व्हाट्सएप पे मैसेज किया, सर आपने रिप्लाई नहीं किया, सर अभी मैसेज किया, सर आपने रिप्लाई नहीं किया, भाई थोड़ी समस्या है, ठीक है। मतलब ऐसा होता है कभी कभी ऐसा होता है कि व्हाट्सएप मैसेज करता हूँ, मुझे नहीं, मुझे ध्यान नहीं रहता, ठीक है, कुछ कुछ कर रहा होता है, और मैं वैसे भी मतलब जब तक ऑफिशियल काम ना होना बहुत कम ही यूज करता हूँ व्हाट्सएप वगैरह भी, ठीक है। तो थोड़ी समस्या है मेरे साथ इस चीज को लेके, तो इस इन चीजों को दिल से मत लगाया करो कि सर, सर ने जानबूझ के नहीं दिया होगा, नहीं ऐसा नहीं कि जानबूझ के नहीं देता, छूट जाता है, तो मेरे को बता दिया करो दोबारा कि सर, एक बार मैसेज का नहीं रिप्लाई किया तो दोबारा ठोक दो मैसेज, दोबारा ठोक दो मैसेज। तो इसमें क्या ईगो आ जाता है बीच में? नहीं, एक बार मैसेज किया सर को, रिप्लाई नहीं किया, दोबारा करूँगे कैसे करेंगे हम? नहीं करेंगे हम, है ना? सर ने मुझे इग्नोर किया, ऐसा नहीं होता भाई, ठीक है? देवी और सज्जनों सबको बोल रहा हूँ ऐसा, इसको दिल से मत लगाया करो। चलो, ठीक है, ओके। तो अपन बात करते हैं यहाँ पे, हाँ आदर्श बिल्कुल सही बोला। तो यहाँ पे अपन बात करते हैं अपने पास कि भाई साहब मास क्या होगा, ठीक है? तो अपने को पता है कि volume कितना दिया है, तो volume दिया है 11.2 लीटर्स, ठीक है? तो अपने को volume पता है, तो अपन फटाफट लगा लेते हैं फॉर्मूला। तो पहले मोल्स निकालते हैं। मोल्स क्या होगा? तो सर मोल्स हो जाएगा अपने पास गिवन volume, अपने को पता है कि अपने पास volume कितना है, 11.2 11.2 into ten to two litres. Moles का फॉर्मूला जस्ट बताया था, volume divided by 22.4, ठीक है? तो अपन यहाँ पे कर लेते हैं 11.2 into ten to two divide by 22.4। तो ये कितना आ चुका है? ये कट कुटा के आ गया अपने पास, ये दो हो गया, ये कटा तो पचास, ये कट ये कट गया तो ये हो गया पचास, तो अपने पास हो चुका है पचास मोल्स, ठीक है? 50 मोल्स अपने पास आ चुका है। कौन आ चुका है भैया? नाइट्रोजन भैया आ चुके हैं 50 मोल्स, ठीक है? अब 50 मोल नाइट्रोजन भैया का मास निकाल लो। कैसे निकालेंगे मास? पुराना वाला फॉर्मूला लगा लो। बहुत लोग यहीं पे लगा लिए होंगे कि सर इतना मेहनत क्यों करें, मोल्स अलग से क्यों निकालें, यहीं पे लगा लिए होंगे डब्ल्यू बाई ट्वेंटी एट। अपने को पता है कि ये भी मोल्स है, ये भी मोल्स है। मोल्स का फॉर्मूला क्या होता है? मास बाई मोलर मास। तो डब्ल्यू बाई ट्वेंटी एट, तो मैं यहीं पे लिख लेता हूँ equals to W by twenty eight. तो डब्ल्यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी? तो फिफ्टी इंटू ट्वेंटी एट, तो सर पचास गुणा अट्ठाईस, तो ये अपने पास हो गया चौदह सौ। चौदह सौ क्या हो गया? ग्राम, तो वन पॉइंट फोर के जी। नीचे कर दो क्या? नहीं दिख रहा है, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, दुखी मत हो, रुक जाओ। हाँ, तो अपने पास हो गया 1.4 केजी, मतलब ऑप्शन नंबर बी जो है वो अपने को देखने में तो सही लग रहा है, सॉल्व करने में भी सही आया, तो कोई समस्या नहीं है। हाँ जी बोलो वैष्णवी, अभी तक सेंड नहीं किए, क्या नहीं किए बेटा? ओ सॉरी, ठीक है, याद आ गया मेरे को, ठीक है ठीक है, मैं सेंड कर दूंगा। हाँ जी, कोई ऐसा है जो बोलना चाहता है कि सर ये पूरा पूरा कहानी जो है वो जादू हो गया है, तो फटाफट हाथ ऊपर कर लो कि सर ये कहानी जो है वो जादू हो गई, समझ में नहीं आया, जल्दी बोलो। कोई ऐसा कहना चाहता है जिसको ये समस्या लगता हो कि सर समस्या हो गया, जादू हो गया, समझ में नहीं आ रहा है, फटाफट बोलो कि सर समझ में नहीं आ रहा है, बोल लो भाई। दिमाग दिमाग का सब क्लियर हो गया? जा सिद्धांत गड़बड़ हो गया बेटा, सब साफ हो गया।
Sir W by twenty eight कैसे आया? भाई डब्ल्यू बाई ट्वेंटी एट कैसे आया? मोल्स का फॉर्मूला क्या होता है? मास बाई मोलर मास होता है, ठीक है? ये पढ़े थे W is the mass 28 is the molar mass. किसका 28 मोलर मास है? नाइट्रोजन भैया का। 14 होता है एक एटम का, दो का कितना हो गया? 28 हो गया। खेल समाप्त हो गया। चलेगा आदर्श बाबू? और कोई ऐसा है जिसको इसमें समस्या है? एक और क्वेश्चन आनंद बोल रहा है, कोई बात नहीं, लो दूसरा क्वेश्चन। इजी इजी सा क्वेश्चन कर रहे हैं यार, कोई टफ ऑफ क्वेश्चन नहीं कर रहे हैं बिल्कुल, क्योंकि इसको रिलेट करके किसी भी तरीके से दे सकता है, ठीक है। तो लो एक क्वेश्चन और भी कर लेते हैं। Calculate volume in litres of, दिख रहा है ना, लीटर्स ऑफ, अगर आपके पास ओजोन गैस के मॉलिक्यूल्स गिवन है 1.8066 into ten raise to twenty five, अगर आपके पास इतने मॉलिक्यूल्स हैं ओजोन गैस के, तो बताइए volume कितना होगा इन टर्म्स ऑफ लीटर्स। चलो सॉल्व करो फटाफट, और मुझे ऑप्शंस बताओ, मैं यहाँ दे देता हूँ, ठीक है, करो solve. Number of ozone gas के मॉलिक्यूल्स दिए हुए हैं, आपसे पूछा है कि भैया बताइए volume क्या होगा। मैं यहाँ कंडीशन मेंशन करता हूँ एट एस टी पी, वरना समस्या होगी, तो मैंने बता दिया है एट एस टी पी। करो सॉल्व फटाफट। बेटा volume पूछा है वैष्णवी, अच्छा ऐसा क्या, तो वैष्णवी बोल रही है सर इतना लीटर होगा, लिख लिया। चलो volume पूछा है अल्ताफ बाबू, ठीक है, मॉलिक्यूल नहीं पूछ रहा है।
चलो अंजन ने भी आरिज बोल रहा है, sir six point seven two litre होगा, क्या बात है। कोई एक और है सिक्स सेवन ओके एक और आया है two zero one two zero one six zero litre. मेरा फेवरेट ऑप्शन चौथा है, ये भी दूँगा मैं। करो सॉल्व, पोल लॉन्च कर दे रहा हूँ, करो। फर्जी सा क्वेश्चन है, करो फटाफट, करो फटाफट बेटा, बहुत कम लोग का आंसर आया है अभी भी। आसान सा क्वेश्चन है यार। प्राची बेटा फिर से चेक कीजिए आप। निशांत फिर से चेक करो बेटा। तान्या फिर से चेक कीजिए बेटा। नितेश ठीक है बेटा। निशांत हाँ अब ठीक है। अमरजीत गड़बड़ है बेटा, फिर से चेक करो।
गौरव, ठीक है बेटा। आनंद, कुछ गड़बड़ लगता है। वैष्णवी अच्छा टाइम अप मुझे बोल रही है बेटा सर टाइम अप हो गया। वैष्णवी, बेटा मुझे बोलो, सर टाइम अप हो गया सर आपका आपका तो टाइम हो गया सर, अब नहीं हो सकता। अब आपके मार्क्स कटेंगे, ऐसा है? अच्छा अच्छा मेरे लिए नहीं था, ओके। नहीं, मुझे ऐसा लगा कि मेरे को बोले सर आपका टाइम अप हो गया। चलो ठीक है। ऐसा हम बोल सकते क्यों? ऐसा क्यों नहीं बोल सकते? चलो ठीक है, ओके। बात करते हैं यहाँ पे कि अपने को volume दिया हुआ है, कितना सॉरी अपने को नंबर ऑफ़ मॉलिक्यूल्स दिए हुए हैं। मैं डायरेक्टली लगा लेता हूँ मोल्स का इक्वेशन, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अगर ऐसे लिख लूँ कि V by twenty two point four equals to number by N A, कोई ऐसा है जो रोना गाना मचाएगा कि सर ये रोना गाना मुझे मचाना है इसमें? कोई ऐसा है? नहीं मचा सकते हो, ऐसा कोई दिल पे मत लेना कि सर बोलते हैं तो मतलब बताने की इच्छा नहीं हो सर को, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, मैं पूछ बस बोलता हूँ ऐसे, वो मेरा काम है बोलना, लेकिन तुमको अगर समस्या हो तो तुम बोल सकते हो कि सर समस्या है, ठीक है। हाँ जी, कोई ऐसा है जिसको इसमें समस्या है कि सर ये इक्वेशन आपने कैसे लिख दिया, हमारे खोपड़े में नहीं गया, साउंड नहीं आ रहा है, रितेश बाबू अपना हेडफोन सही करो। चलो किसी को कोई समस्या नहीं है। साइदा बोल रही है सर ऑप्शन नंबर ए होगा, ठीक है बेटा, देखते हैं ऑप्शन नंबर ए। शान्या ने कुछ आंसर दिया है, आकाश बोला है, ठीक है कोई समस्या नहीं है सर। तो चलो इसमें कोई समस्या अपने को नहीं। अब क्या क्या अपने को पता है भैया, अपने को नंबर दिया है, एन हमको बचपन से आता है, वी की वैल्यू निकाल लेंगे। तो v इक्वल्स टू मैं लिख रहा हूँ डायरेक्टली यहाँ पे, नंबर कितना दिया है तो one point eight zero six six into ten raise to twenty five divided by six point zero two two into ten raise to twenty three into twenty two point four, ठीक है। अब इसको फटाफट सॉल्व कर लो। अच्छा कितने ईमानदारी से बताओ, कोई ऐसा है जिस जिसने इसको डिवाइड किया है 18, मतलब चलो इसको मैं एक पावर इसमें से अंदर लेके आ जाता हूँ, मान लो ये 24 कर दिया और यहाँ 18 कर दिया, इसको 24 करके 18 तो लिख सकते हैं ना भाई, यहाँ पे एक डेसिमल को आगे बढ़ा दिया। अब कितने ईमानदारी से मुझे बताना है कितने ऐसे हो जिसने इसको डिवाइड किया है और 3.033 लिखा है। तो ये मैं नहीं मान सकता कि कोई बोलेगा सर कोई नहीं लिखा है, ऐसा हो नहीं सकता, कोई तो जरूर लिखा होगा। ईमानदारी से बताना किसने लिखा है। मैं पूछ रहा हूँ किसने लिखा है ये 3.033, मैंने ये नहीं पूछा किसने 3 लिखा है। प्राची बोलिए सर मैंने लिखा है, चलो एक ने तो एक्सेप्ट किया। शान्या बोलिए सर मैंने लिखा है, वाह दो ने एक्सेप्ट किया।
चलो ठीक है। तो बेटा जिन्होंने ये 3.33 हाँ किसी और नहीं बोला, आरीज। निधि बोले, सर मैंने भी लिखा, निधि कुमारी, सर मैंने भी लिखा है हाँ। तो यहाँ ध्यान दीजिए इस चीज़ को, ठीक है? ये गणित है, इस गणित को हाँ अब बहुत लोग आ रहा है, साकी बोला, सर मैंने भी लिखा है, ठीक है? तो देखो, इसको जब ध्यान दोगे तो भैया ऐसा नहीं होगा 18.066 को जब आप 6.022 से डिवाइड करिएगा तो एग्जैक्ट थ्री आएगा, ना कि 3.033 आएगा। हमको लगता है ये टू टू ये थ्री ये सिक्स सिक्स खचाखच खचाखच उड़ा दिया। हम लोग को वो वाला डिवीज़न लगता है ना, अगर मान लो, देखो, ऐसे वाला कहानी है ना, ये जो टू होता है ना, इस टू के साथ हमको बचपन से समस्या है। हम लोग इसको इतना फॉर ग्रांटेड लेने लगते हैं ना कि फटाफट कट, कहीं भी कटा उठा देते हैं, ठीक है? तो ये कटा कुटा हम three point zero three three लिख देते हैं और कभी गलती से ये मोल्स देगा ना तो ये ऑप्शन आपको पक्का देगा, ठीक है? तो इस चीज़ को ध्यान रखना। चलो तो ये three point zero three three नहीं होगा भैया, ये सीधे थ्री आएगा, ओके? थ्री ये ten raise to twenty three ये ten raise to twenty four ये कट गया तो यहाँ बच गया टेन। तो अपने पास बेसिकली कहानी क्या आ रही है तो thirty into twenty two point four thirty into twenty two point four करोगे तो कितना आ जाएगा? सिक्स सेवेंटी टू लीटर आ जाएगा। तो अपने पास जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है छह सौ बहत्तर लीटर। खेल खत्म हो गया। सर वहाँ ओजस्वी बोल रहा है वहाँ पे सर 24 कैसे हो गया? बेटा मैंने यहाँ पे ये 1.8 जो दिया था ना, मैंने इसको 18 कर दिया, तो एक 10 अंदर में लेके चला आया, तो इसलिए 25 को क्या बना दिया? 24 बना दिया। कोई ऐसा है जो कहना चाहता है कि सर ये पूरी कहानी हमको जादू हो गई है, समझ में नहीं आया, तो इस हिसाब से अपना ऑप्शन नंबर जो ए है वो सही हो गया। कोई ऐसा है जो कहना चाहता है सर ये जादू हो गया? कोई ऐसा है जो कहना चाहता है सर ये जादू हो गया, समझ में नहीं आया? रिया बेटा ये फॉर्मूला क्लियर है, मुझे ये बताओ। चलो ऑडियो ऑन करो, रिया ऑडियो ऑन करो। हाँ बेटा बोलो, ये चीज समझ में आई, ये कैसे लिखा?
नो सर
नहीं समझ में आया। मोल्स का फॉर्मूला तीनों बताओ फटाफट मुझे जरा। पहला फॉर्मूला क्या पढ़ाया था?
सर मेरा ये फर्स्ट क्लास है मेरे को नहीं पता।
तो बेटा बैठ जा, कोई कुछ नहीं, तभी कुछ नहीं कर सकता मैं, ये फ़र्स्ट क्लास है तो। मोल्स का फॉर्मूला आपको नहीं पता। मोल्स का फॉर्मूला मैंने एक पहले बताया, नंबर बाई ए ने आज बताया volume बाई 22.4। अब चलेगा?
हम्म।
अगर ये मैं फॉर्मूला आपको बोलूं कैसा होता है याद कर लो, तो अब उसमें इसमें आगे में कोई समस्या तो नहीं है ना कि सर आगे चीज समझ में नहीं आई है कुछ?
नहीं।
हाँ ठीक है, ओके, चलो साइलेंट हो जाओ। और कौन है जिसको समझ में नहीं आया?
कोई और कोई और ऐसा है जो बोलना चाहता है, सर जादू हो गया, अब नहीं क्वेश्चन दे रहा इस पे। भगो। और क्वेश्चन चलो ठीक है, एक और क्वेश्चन देता हूँ, हटा। मैं मिटाऊं इसको? सर एक और क्वेश्चन दो। इजी इजी वाले क्वेश्चन करने में को बड़े मज़ा आता है। चलो। शान्या बोले सर एक और क्वेश्चन ठीक है भैया, दे देता हूँ एक और क्वेश्चन ओके दिख रहा है ना? सॉरी टू सेवेंटी थ्री ले लो। हो गया कि एक सेकंड रुक जाओ। इसको मैं सॉल्व सिंपल फॉर्म में लिखता हूँ। हटाओ। रुक जाओ एक मिनट, मेरे को देख लेने दो डेटा एक सेकंड रुक जाओ। Calculate mass of O2 gas kept at 8 atm pressure हाँ ठीक है। चलो तो अपने पास 8 एटीएम प्रेशर पे रखा गया है 273 केल्विन है और 11.2 लीटर volume है। अगर मेरे पास ऑक्सीजन को गैस को इस कंडीशन में मैंने रख दिया है तो बताइए उसका मास कितना होगा। ऑप्शंस मैंने आपको दे दे रहा हूँ। सॉल्व करो कुछ लोग, तब मैं ऑप्शन दूँगा। सॉल्व करो फटाफट। 8 एटीएम प्रेशर 273 केल्विन 11.2 11.2 लीटर volume. करो सॉल्व इसको। इसका मास क्या होगा, ठीक है? पहला ऑप्शन है 16 ग्राम। किसी का तो आया है। अमृत बोला है, सर हार्ड क्वेश्चन दिया तो किसी का आंसर आया 16 ग्राम तो मैंने 16 ग्राम दे दिया।
ओके किसी का आ रहा है 64 ग्राम, किसी का आ रहा है 128 ग्राम। चलो ठीक है। तो ये रहा 64 ग्राम, ये रहा 128 ग्राम, ये रहा मेरा फेवरेट ऑप्शन नन। करो सॉल्व। 8 एटीएम प्रेशर पे 273 केल्विन पे 11.2 लीटर अगर ऑक्सीजन गैस है तो बताइए उसका मास कितना होगा। अच्छा कितने ऐसे इसको खोपड़े में नहीं गया कि इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है? ये बताओ मेरे को। कितने ऐसे हैं इसको खोपड़े में नहीं गया? जो नए हैं उनका छोड़ दे रहा हूँ मैं। बेटा जो नए हैं सुन लो। आ, कुछ लोग नए हैं आज क्लास में तो बेटा आप लोगों ने पिछली क्लासेस नहीं की हैं तो आपको चीज़ें समझ में नहीं आएँगी। जितनी समझ में आती है दैट इज़ ओके अपन पिछले क्लास का कुछ अरेंजमेंट करेंगे क्या किया जा सकता है वो देखा जाएगा। बट हाँ परेशान नहीं होना जो नया सिखा रहा हूँ इसमें समस्या है तो बोलना सर नए वाली चीज़ समझ में नहीं आई। पुराना जो यूज़ कर रहा हूँ तो आँख बंद कर लेना सर हमको पता नहीं आपने बताया नहीं हम पढ़े नहीं हमको नहीं पता। ठीक है तो आप कर सकते हो कोई समस्या नहीं है। पढ़ लोगे तो लगेगा सर बिल्कुल फर्जी था। ओके तान्या ठीक है देखते हैं बेटा रेवांश देखते हैं। रेवांश फिर से देखो कुछ समस्या लगता है मेरे को। अभिनव गड़बड़ लगता है मेरे को। ठीक है अंजन। अल्ताफ कुछ गड़बड़ लगता है बेटा। भारती फिर से चेक कीजिए। अभिषेक कुछ गड़बड़ है आनंद गड़बड़ है। प्रशांत ठीक है गौरव ठीक है आद्या कुछ गड़बड़ है बेटा। कुछ गड़बड़ है बेटा। कौन? शाकिब।
रिया गड़बड़ है, रेवांश गड़बड़ है, अमृत गड़बड़ है बेटा। चलो ठीक है, ओके, मैं पोल लॉन्च नहीं कर रहा, मैं सीधे सॉल्व करके बता दे रहा हूँ, ठीक है। देखो, चलो किसी को तो पकड़ते हैं। किसने किसने सही आंसर दिया? जो सही आंसर दिया उसमें से किसी को पकड़ते हैं, जिसको मैंने बोला है कि हाँ ठीक है। किसी को नहीं बोला है। भाई दो तीन का तो नाम मेरे को याद है। चलो ठीक है, तो अपन पकड़ते हैं अभी शान्या को। हाँ जी शान्या, चलिए बेटा बताइए, तो मैं आपको ऑडियो ऑन करने का परमिशन देता हूँ। हाँ जी बेटा बोलिए, क्या किया शान्या बेटा?
सर मेरा अभी तक सॉल्व ही नहीं हुआ है मैं कर रही हूँ।
क्या बात, क्या बात है। रितेश, हाँ जी बेटा बताइए, आपको ऑडियो ऑन करने का परमिशन दे रहा हूँ मैं। कहाँ गया रितेश, गायब हो गया, दिख नहीं रहा है। चलो मैं आंसर बता रहा हूँ, जिस जिसका ये आंसर आया था उसको मैं बोलूं, वो तो कम से कम बोल सकते हो। आंसर आ रहा है 128 ग्राम। किसका किसका 128 आया है? अंजन, आजा बेटा। हाँ अनम्यूट करो अंजन,
यस सर
फरमाइए कैसे किया?
सर आइडियल का इक्वेशन होता है जिसमें PV equal to nRT होता है।
अच्छा आइडियल गैस का इक्वेशन पीवी इक्वल टू एनआरटी होता है, तो एन इक्वल टू हमने लिख लिया पीवी बाई आरटी। आगे बोलो, आगे बोलो, क्या किया?
यस सर तो वहाँ पे P का वैल्यू पी का वैल्यू एट कर दिए।
पी का वैल्यू एट है, एट लिख दिया, ठीक है। और उसके आगे क्या किया?
यस सर
आगे क्या किया? पी का वैल्यू एट रख दिया तो काम हो गया।
सर we का वैल्यू 11.2 लिख दिए इनटू
अच्छा वी का वैल्यू 11.2 लिख दिया, अच्छा दिया हुआ ये तो 11.2, ठीक है।
नहीं सर
बोलो नहीं लिखूं, दूसरा लिख, अच्छा ठीक है,
यस सर और सर आर का वैल्यू आप बताएँ zero point zero point sir वही वैल्यू होगा zero point zero eight two into
ठीक है, ठीक है,
हेलो सर
हाँ ठीक है, ये देख लो।
अरे भाई देख ले यहाँ पे। कहाँ गायब हो गया? चलो ठीक है, कोई बात नहीं। तो अंजन बोल रहा है कि सर देखो आर हाँ हो गया हो गया, यहाँ देखो।
डिवाइडेड।
पी की वैल्यू रख दो वी की वैल्यू रख दो आर की वैल्यू रख दो टी की वैल्यू रख दो। ये सारी वैल्यू जैसे हम रख दिए तो अपने पास मोल्स आ गया। और ये जो मोल्स आ गया है, वो अपने पास कितना आया है? कितना मोल आया अपने पास? फोर मोल आया है। कौन बोल रहा है फोर मोल आया है? चलो, ठीक है। तो अपने पास मोल्स कितने आ गए? फोर मोल। ये लगभग सॉल्व करोगे तो ये लगभग जो वैल्यू आ जाएगी, वो कितनी आ जाएगी? फोर आ जाएगी, लगभग फोर आ जाएगी, ठीक है? ये जैसे फोर आएगी, अब अपने पास पता है कि भैया चार मोल का मास कितना होता है तो अपन वो फॉर्मूला लगा सकते हैं। मोल्स बराबर क्या हो गया? W by molar mass molar mass कितना होता है ऑक्सीजन का? बत्तीस इक्वल्स टू फोर। तो अपने पास जब W की जो वैल्यू आ चुकी है वो four into thirty two that is one twenty eight gram. तो अपना खेल खत्म हो गया। अरे ठीक है भाई, आनंद कहाँ है समस्या में हो कि सर 4.0025 आएगा, ठीक है। अप्रोक्सीमेशन में बात कर रहे थे तो अप्रोक्सीमेशन में अपना बेटर अपने पास कौन सा आ गया? फोर मोल फोर मोल का मतलब हो गया 128 ग्राम। कोई ऐसा है जो कहना चाहता है कि सर इसमें जादू हो गया, समझ में नहीं आया, पता नहीं आपने क्या ही करामात कर दिया। अब एक चीज और भी था इसमें, बहुत लोगों ने इसको कैलकुलेट किए होंगे मल्टीप्लाई करके, ठीक है। अगर तुम चाहते तो थोड़ा सा बुद्धि का प्रयोग करते तो कोई समस्या नहीं होता, इसको मल्टीप्लाई करने का जरूरत भी नहीं पड़ता। पहले ही मैंने बताया था 22.4 कब आया था, जब ये नालायक वन था, वन एटीएम प्रेशर, टेम्परेचर था 273 और आर कितनी थी 0.082, तो ये वन था तो इसको तो छोड़ ही दो। तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट था वही तो कितना आता था 22.4, तो ले दे के इसको मल्टीप्लाई करने का जरूरत नहीं था, तुम डायरेक्टली लिख सकते थे 22.4 लीटर। तो यहाँ 22.4 लीटर था, ये 11.2 था, 11.2 अपॉन 22.4 इंटू एट, फोर सीधे आ गया, मेहनत ही नहीं करना था। समझ में आया? कुछ खोपड़े में गया या पार हो गया? ये बताओ कि एक समझ में आया कि पार हो गया, मुझे जल्दी बताओ फटाफट। ये समझ में आया या पार हो गया? सर पता नहीं क्या ही जादू हो रहा है। कोई ऐसा है जो कहना चाहता है कि सर समझ में नहीं आया है, जादू हो गया है? जल्दी फटाफट बोलो। चलो ठीक है, तो अपने को इसमें कोई समस्या, फटाफट सर आ गया, समझ में आ गया। कोई ऐसा है, फिर से बोल रहा हूं, जिसको समस्या हो तो बोल लो भाई।
चलो, ठीक है। तो ये सेम क्वेश्चन है, मैं कुछ नहीं चेंज कर रहा, मैं एक डेटा बस चेंज कर रहा हूँ। मैं बस एक डेटा यहाँ चेंज कर रहा हूँ, इस टेम्परेचर को मैं चेंज कर रहा हूँ। मैं यहाँ दे रहा हूँ one zero nine two kelvin. One zero nine two kelvin. इसको डिग्री सेल्सियस में किया जा सकता था और भी आसान हो जाता आपके लिए, बट फिर भी मैंने इसको केल्विन में दे दिया ताकि कैलकुलेशन में रोना गाना ना मचाओ, ठीक है? तो आपके पास ये टेम्परेचर दिया है, ये प्रेशर दिया है, शुरू हो जाओ। ऑप्शंस आपके पास चेंज करने हैं क्या? क्यों चेंज करूँ जब नन अपने पास दिया हुआ है तो? सॉल्व करो। सॉल्व करो फटाफट इसको। कोई ऐसा है जिसको समझ में नहीं आ रहा है कि इसमें करना क्या है, जादू हो जाएगा? कोई ऐसा है जो कहना चाहता है कि सर ये क्वेश्चन जादू होने वाला है, समझ में नहीं आ रहा आपने क्या चेंज किया है, इससे क्या फ़र्क पड़ेगा? वैष्णवी बेटा, आनंद, ठीक है, दो लोगों के आंसर आ चुके हैं, वैष्णवी के, आनंद के। देखो पता नहीं नन हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, मुझे नहीं पता, मैंने बस बोला है कि नन भी ऑप्शन दिया हुआ है, मैंने ये कभी नहीं बोला कि सर क्या है क्वेश्चन बदलिए तो नन ही आएगा। और जो लोग ना मैसेज में नन कर रहे हो ना, मैसेज में तो मेरे को एग्जैक्ट आंसर करो, ठीक है? पोल करता तो बोलते सर नन होगा, पोल करो तो नन बोलो, ऐसे मैसेज में मेरे को मास चाहिए इन टर्म्स ऑफ़ ग्राम, समझे? तेज ना बनो बेटा। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, मैं सॉल्व करता हूँ इसको फटाफट। देखो ये दिख रहा है कि प्रेशर को क्या कर दिया गया, फोर टाइम्स कर दिया गया है, दिख रहा है प्रेशर को क्या कर दिया गया है, चार गुना कर दिया गया है। तो सॉरी टेम्परेचर को चार गुना कर दिया, माय बैड, टेम्परेचर को चार गुना कर दिया गया। और अपने को पता है कि एन जो होता है, एन इक्वल्स टू क्या होता है, पीवी बाई आर टी. तो ये चार गुना हुआ होगा तो ये चार गुना कम हो गया होगा, सिंपल। ये फोर टाइम्स बड़ा होगा तो ये फोर टाइम्स क्या हो गया होगा, कम हो गया होगा। चार गुना कम कर दो, पहले वाले में कितना आंसर आता था, 128 मोल्स। कोई बोलेगा सर मोल्स थोड़ी है, मास है, तो भैया मास ही लिख लो, तो mass divide by molar mass, ठीक है। तो ये चार गुना बढ़ा दिया टेम्परेचर, सारी कहानी सेम है, तो मास क्या हो जाएगा, चार गुना कम हो जाएगा। चार गुना कम होने का मतलब क्या हुआ, बत्तीस ग्राम, बत्तीस ग्राम का मतलब क्या हुआ, option number D is the correct choice.
किसको किसको ये समझ में आया जो अभी मैंने बताया, मैं पूरा सॉल्व करके बताऊँ। कोई कितने ऐसा बोलना चाहते हो, सर तो जादू हो गया, ये तो कुछ तो बोल रहे हो आप, पता नहीं क्या ही बोल रहे हो। ईमानदारी से बताओ किसको किसको खोपड़े में नहीं गया जो मैंने भी बोला कि सर फोर टाइम्स इसको कर दिया तो ये फोर टाइम्स कम हो गया, और क्या? क्लियर है? अब देखो यही पैटर्न है क्वेश्चन के, यही आने का, यहाँ टेम्परेचर केल्विन में पकड़ा देगा, प्रेशर को कुछ बदल देगा, तो ऐसे क्वेश्चंस आते हैं यार, फर्जी फर्जी से क्वेश्चंस आते हैं। आदर्श बोल रहा सर एकदम ऑनेस्टली क्लियर है, inverse proportional, inverse inversely proportional, ठीक है, ओके। तो यहाँ तक हमने को कोई समस्या नहीं है, volume वाली कहानी तो अपन आसानी से निपटा सकते हैं, ठीक है। चलो तो इसके साथ अपना कितना टाइम हो रहा है, दस बज के चार मिनट, चलो ठीक है। तो इसके साथ अपना volume से रिलेटेड फॉर्मूला जो था इसका खेल खत्म हो गया, ठीक है। अब यही एक और भी चीज है जो गैसेस से रिलेटेड ही है, ठीक है, that is vapour density, okay. तो एक फॉर्मूला है वेपर डेंसिटी का, वो डायरेक्टली फिलहाल बता दे रहा हूं इसका मतलब जब गैसियस स्टेट पढ़ेंगे तो उस समय डेरिवेशन भी आएगा क्या होता है, बट वेपर डेंसिटी का एक डायरेक्टली फॉर्मूला बता देता हूँ वेपर डेंसिटी होता क्या है। तो मैं डायरेक्टली लिख रहा हूं वेपर डेंसिटी, ठीक है। सिंपली इसको मैं यहाँ बता दे रहा हूँ, density with respect to H two, ठीक है। अब इसका मतलब क्या होता है बहुत डेप्थ में, वो जब गैसियस स्टेट पढ़ोगे तब समझ में आएगा, ठीक है। तो वेपर डेंसिटी का सीधे अभी के लिए फॉर्मूला ध्यान रखो, वो होता है molar mass average equals to two into vapour density. ये फॉर्मूला डायरेक्टली याद रखो। Average molar mass equals to होता है टू इंटू वेपर डेंसिटी, ठीक है। सर हमको तो मोलर मास पता है, एवरेज मोलर मास तो हमको पता ही नहीं, आप तो कभी पढ़ाए नहीं थे, ठीक है। तो एवरेज मोलर मास मैंने आपको नहीं पढ़ाया है, तो आप समस्या दिल को मत, दिल पे मत लेना कि सर एवरेज मोलर मास हमको नहीं पता है। तो जब मैं आपको एवरेज मासेस पढ़ाऊंगा आइसोटोप्स के जो नेक्स्ट क्लास में, तो उस समय आपको समझा दूंगा कि एवरेज एटॉमिक मास और एवरेज, एवरेज मोलर मास होता क्या है, ठीक है। स्टिल मैं यहाँ पे आपको फॉर्मूला लिख के दे दे रहा हूं ताकि आपको समस्या ना हो, ठीक है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है एवरेज मोलर मास का, वो होता है N one M one N two M two up to N one plus N two up to जहां तक दिया हुआ है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब है सिंपल एम का मतलब हुआ मोलर मास जिसका दिया हुआ है, और एन का मतलब हुआ उसके रेस्पेक्टिव मोल्स।
ठीक है तो इसको फ़िलहाल के लिए लिख लो, मैं इस पर कोई क्वेश्चन नहीं करा रहा। वेपर से रिलेटेड गैस से रिलेटेड पढ़ रहे हैं कहानी, इसलिए मैंने ये फॉर्मूला आपको समझा दिया। जब क्वेश्चन आएगा तो मैं आपको समझा दूँगा कि सर क्लास के पाँच मिनट रिमेनिंग में कुछ amazing fact about your about your subject बताया करिए। मतलब क्या चाहता है तू, हैं? बोलो। चलो, ठीक है। तो ये फॉर्मूला लिख लो, इस फॉर्मूले को, इसमें फॉर्मूले में कोई समस्या हो तो फटाफट मुझे बता दो कि सर समझ में नहीं आया, वरना इसी के साथ अपन सभा समाप्त करने की तरफ़ बढ़ेंगे। सोचा था कि आज काहूत कराएँगे, लेकिन अब आज भी टाइम नहीं बचा यार, आज दस बज के छह मिनट हो चुके तो आज भी काहूत कैंसिल है। ठीक है? तो इस फॉर्मूले को लिख लो, अगली क्लास में जब अपन एवरेज पढ़ेंगे, एम्पेरिकल मॉलिक्यूलर फॉर्मूला पढ़ेंगे, उसके बाद अपन इसके बारे में डिस्कशन कर लेंगे। ठीक है? चलेगा? कोई ऐसा है जो बोलना चाहता है, सर अभी समझ में नहीं आया, जादू वादू हो गया कोई चीज़? जल्दी बोलो। नोट्स साथ साथ लिखा करो, नोट्स कोई अलग से नहीं मिलेगा, नोट्स साथ साथ लिखा करो। ठीक है, मैं पहले ही बोल रहा हूँ, दोबारा बोल रहा हूँ, कोई नोट्स अलग से नहीं दूँगा मैं। बस लास्ट में एक फॉर्मूले का दे दूँगा कि फॉर्मूला वाला क्या होता है, ठीक है, फॉर्मूला बुक, फॉर्मूला की कहानी मैं दे दूँगा, ठीक है। सर इस चैप्टर के कितने लेक्चर और होंगे? कोई मजबूरी नहीं है, ठीक है, लिखोगे नहीं, मस्त मास्टर मेहनत करे, हम मेहनत नहीं करेंगे। दीक्षा एटॉमिक स्ट्रक्चर, अच्छा ठीक है बेटा करेंगे। सर एसटीपी एनटीपी क्या है? बेटा एसटीपी एनटीपी, एसटीपी का मतलब होता है स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर, एनटीपी का मतलब होता है नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर, ठीक है। मैंने बता दिया normal temperature is 25 degree C, standard temperature is zero degree C, ठीक है। प्रेशर कितना? 1 एटीएम, इसी को बोलते हैं, दो अलग अलग कंडीशंस है। 1 एटीएम प्रेशर और 273 केल्विन बोलने के बजाय बोल देगा सर एसटीपी कंडीशन है। 1 एटीएम प्रेशर और 298 केल्विन बोलने के बजाय बोल देगा एनटीपी कंडीशन है, ठीक है। तो वो प्रेशर और टेम्परेचर अलग अलग लिखने के बजाय वो कंडीशंस आपको दे देगा, उसी को बोलते हैं एनटीपी एसटीपी। इसके काफी डिटेल्स में यार चीजें आएँगी जब गैसियस स्टेट पढ़ेंगे, तो उसके लिए तबाह मत हो, जरूरत था इसलिए मैं बता दिया। चलो तान्या आओ के बेटा, ठीक है। अभी इसके लेक्चर्स कम से कम बेटा पाँच बचे हुए हैं, ठीक है, मिनिमम फाइव, बढ़ सकता है, कम तो होने के कोई चांसेस नहीं है, ठीक है। चलो ठीक है, तो आपके कुछ लिए कुछ अनाउंसमेंट्स हैं, ठीक है, तो आप दो मिनट वेट कर लीजिए, अमन सर कुछ अनाउंसमेंट्स करेंगे, ठीक है। चलो आज की सभा समाप्त करते हैं, ठीक है। रिया लगभग सेवन लेक्चर हो चुके हैं। हाँ।